त्यान रखन जोग जरूरी गला नमब एक, ग्याहज़ी समस्या होनती पोजन विच अजवायन मलवना शुरू कर दियो नमब दो, शिलके वालियां दाला सबजिया नाल केल स्ट्रॉल हमेशा कट दा है नमब त्यान, खाणा खाण तो पहला मिठा खाण नाल केल स्ट्रॉल काट दा है एसलिए हमेशा खाणा खाण तो पहला थोड़ा जा मिठा जुरूर खाओ नमब चार, खाणड विच सल्फर होनता है, जो कि पटाक्या विच वरत्या जानता है ये साड़ी स्रीर वेच एक वार जानतों बाद बाहर नहीं निकल दा जैस करके साड़ी से तुन बहुत नुकसान हुंदा है नमबर पांच जिन्ना वच्चें दी गरूत नहीं हुंदी जाफर पतले हुंदी समस्या है ता उनना दी डाइट वेच पनीर जिरूर शामल करो क्योंकि पनीर वेच प्रोटीन काफी मत्रा वेच पाया जान्दा है नमबर शे जादा नहान वाल इंसान दी बाल चड़न दी प्रॉबलम हो जान्दी है नमबर सत जेकर तुसी अपना बजन बदाउना चाहँदे हुं ता आलू बाल के खाओ इसना तो हड़ा बजन बदन लगदावेगा नमबर नौ अंगूर खाणना डाइवुटीज होंदा खत्रा वाद जान्दा है नमबर दास फैटी लीवर दे मरीज़नों दोद्दा सिवन नहीं कारना चाहिदा नमबर क्यारा किड़नी दी बिमारी होंटे पोलकेवी खड़े होके पाणी ना पियो नमबर बारा रात मूं अलू खाणनाल बजन बदन लग जान्दा है नमबर तेरा रात ते दुपैर दे खानी तो बाद लसन दी एक कली खाओ बजन शेती काट हो जावेगा नमबर चौदा जेकर पेट दी कोई भी बिमारी होवेता मसर दी दाल जादा तो जादा खाओ नमबर पंदरा कब जहोन दी समस्या दी स्वेरे पाणी पीके कोज देर अड़ियां दे वाल चलना चाहिदा है नमबर स्तारा जेकर तो हनुत काफ्ट में सों सों लगेता थोड़ा जग कोड़ खाल तो हाड़ी इनर्जी बाद जावेगी नमबर स्तारा एक सा वेच कदे भी पाणी नहीं पीना चाहिदा एसनल सीने विच दर्द होन लग जान्दा है नमबर अठारा स्वेर ते समय पी जे होई शोली कान नाल बजन तेजी नाल बाददा है ते मसल्स भी मजबूत हुंदे हान नमबर उनी हार रोज एक टमाटर कान नाल बाल कदे भीस फैद नहीं हुंदे नमबर बी जेकर बुखार कट नहीं हो रहा ता चौन दा उबलया होया पाणी पीलों फैदा होवेगा नमबर एक्की लंबे समय तक चोक के कम कारन नाल रीड दी हड़ी यते गर्दन नाल जुडियां समस्यामा हो सकती हैं नमबर बाई बालां दी लंबाई बदा उन देले नारी यल दे तेल विच आमला पौडर मिलागे बालां दी जड़ां तेम साज कारन नाल बालां दी लंबाई बाद जन दी है नमबर ती जेकर तुसी दले दीख राश तो परे छान हो ता इस दे ले चौकलेट खाओ नमबर चौवी धाल चिनी दा परजोग देन विच किसे वी रूप विच कारनाल तुसी बिमारियां तो दूर रहूंगे नमबर पच्ची जेकर सोई विच कम करदे समें हाथ जाल जावे ता उस उपर जय तून दा तेल लगाओ तो हनू अराम मिलेगा नमबर शब्बी तेन चार शोटियां लेचे अनू एक चमच सौंफ दे नाल पीस लवो ती एक गिलास तोद दे नाल रू जानना पिलो तोड़े अक्खांदी रोशने बाद जावेगी ती तोड़े आण के वी उत्तर जावेगी नमबर स्ताई फ्रेज वेचे कदे वी ब्रेड ना रखो ब्रेड नू हमेशे रूम टेंपरिचर ती रखो ज़्यादा समी तक खराव नहीं होंगे नमबर अठाई स्ट्रावरी दा इस्तेमाल कारना दांद नेचुरोल तरीके नाल सिफायद हो जान्दे हन नमबर अनती जेकर केला खारना तो हनुका अबजदी प्रावलम होंडी है ता थोड़े जय काला नमकल लगा के खाओ यस तरह कारना तो हनुका अबजदी प्रावलम नहीं होवेगे नमबर ती ज्यादा खांडवाली चापी इनना लोक में टापेद अश्कार हो जान्दे हन नमबर इकत्ती खाना खान तो बाद गोड़दा सेवन करना बहुत फाइडे मन्द है हार रोज गोड़न किसे न किसे रुख वेच जरूर खाना चाहिदा है यस नाल अनीमिया दा खत्रा नहीं रहनदा नमबर बत्ती जेकर खाना खान तो बाद पारापन महसूस हुन्दा है तक गर्म पाणी वेच नाम कते नेम्बू मिला के पियो अराम मिलेगा नमबर त्यत्ती कच्ची मूली खान नाल दिमाग तेज हुन्दा है नमबर चंग्ती दंदा नाल नों कटन नाल अक्खांदी रोश्नी कटन लग जादी है नमबर पैंती स्वेर हुन्दया ही मुवाइल वर्तनाल सेरदार दी समस्या हो सकती है नमबर शत्ती अंटे वेच नेबूदा रास मिला की इबालां ते लगाण नाल बाल काली ती सिल्की हो जान्दी है नमबर सैंग्ती रादनों हनेरे वेच सौन नाल डिप्रेशन दा खत्रा काट जान्दा है नमबर अठती खाने दी किसे वी चीज वेच कदे भी उपर दी नमक नहीं पौना जाहिदा यसे नाल बलाट प्रेशर बाद साकदा है नमबर अठताली जोद शेक्काउन लगेता सेर नुचु कालो अख खांदी रोशनी बदन लग जावेगी नमबर चाली जीडे लोग जादा तोर्दे हन उन्नानों देलदी बिमारी नहीं हुंदी नमबर अठताली जीडे लोग खाना ते जीनल खांदी हन उन्नानों देलदी बिमारी हो साकदी है क्योंकि खाना जल्दी हाजम नहीं हुंदा सवीर्दा खाना चड़नाल इंसान दा सरीर फुलन लग जन्दा है ते हाजमा सोस्त हो जन्दा है सेर विच दर्द होना कमजूरी होनी चक्कर आउने सार्यां दी वज़ा सवीर्दा खाना चड़ना है आमपनू ठंडा करके खाऊ ते उस्तो वाद कच्ची लसी पीलो एस तरा करनाल फिनसिया नहीं होन गिया हार रोज वेस्तरीनू चाड़के विशाओ सौन नाल ड्रोने सुपने नहीं आउन गे जेकर तो अड़े मुवच छाले हन्ता अलूव खारे दा जूस पीलो शाले खतम हो जानगी वाल लंबे करने हन्ता सूर्ज मुखी दा तेल अपनी बालां ते लगाओ ते मालिश करो जेकर तो अड़ा पेट वादरे है तक खांड चौल मेदे नल बणियां चीज जान्दा सेवन ना करो गैन्यां दे डब्बे वेच एक चाटदा टुकडा रखो एस नल काले नहीं होन्गी उरजाना बदाम खानना सूप गरते दिल दियां बिमारियां नहीं हो दियां चेरे ते शाइयां जा चोड़ियां होन ता खीरे नू अपने चेरे ते लगाओ दोद्द वेच खन जूर मिला के जूस बना के पीनना कद लंबा हो जन्दा है पानी विच अद्रको बाल के पीनना जोड़ां दे दर्द तो अराम मिल्दा है ट्रमाटर दा सूप पीनना चेरे तो शाइयां चोड़ियां गयव हो जन्दिया हांते चेरे ते निखारा जन्दा है पथरी हो जावे ता खीरे दा जूस पीव एसनल पथरी निकलन वेच मद्धत मिलेगी क्रेल्ली दे रासवेच चीन्नी मिलाके पीननान बवा सीर्थो शटकारा मेल जावेगा गंजा पन दूर कारले तनिये दा रासल लगाव फाइदा होवेगा कच्चे नारियल दा तेल लगाव नाल बाल मजबूत हो जान्दे है चेरे ते जोडिया हन्ता ग्रीन टी दा सेवन करो चेरे ते शाईया होन्ता नेमबुदा शिल्का लगाव चेरा साफ हो जावेगा गुणगुणा पाणी पीननाल इमसान दे दिल दे वाल कदे बंद नहीं होंदे हार रोज दहीं दा इस्ते माल करो में दा खराब नहीं होवेगा शाम नू चौल खान ना चर्बी शेती वदन लग जान्दी है बक्रे दा मीट खान नाल पडपा नहीं यंदा खीरे नू हार रोज सिलके समेत खाऊस केनन मलायम हो जान्दी है हार रोज नेब्भू पाणी पीननाल स्रीर्दी चर्बी कट होन लाक जान्दी है जैकम दी सोजनू दूर करले प्याजनू जुलालो एस विच हल्दी मिलाक मिल गाऊ नीचे पैन नल कमर दर्दनू राहत मिल दी है गरम पाणी विच थोड़ा जन नमक मिलाके नहां नल स्रीर्दी ते कापट दूर हो जान्दी है गान दा दुद्ध पीननाल जादाश्त तेज होन दी आलू बखारा खारननाल खून दी कमी पूरी होन दी नेमगुदे शलके दा पवडरवनाके विच नमक मिलाके बुर्ष कारनाल दंदान दा पीला पन दूर हो जान्दा है जेकर तो हनु चक्कराउने बंद नहीं होन दी ता काली नमक वाला पानी पेऊ साण तो पहला अपने चेरे ते गुलाब जल लगाओ छेती बुड़े नहीं हो मोगे स्वेरे खाली पेट पी जोई हो यो खरोट खारनाल चेरे ते चम का जन्दी है ते वाल मुझबूत हो जन्दी है हार रोज आडू खारननाल पेट ती चर्बी कट हो जन्दी है जेकर तो अड़े पैरावेच दर्द है ता माज दे दोद्वेच खंजूर पाकी पीन नाल दर्द ठीक हो जन्द है जेकर मेद्धेनू सोज होवे ता खाली पेट अनार खाओ दंदा ते नेमदी दत्न कारना दंदानू कीडा नहीं लगे जेकर तो अनू साधिया वीडियो जवदिया लग दिया नी ता वीडिया नू ज़धा तो ज़धा लाइक शेर ते चाईना नू सब्सक्राइब करना वेलको लभी ना पुल्ले